अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, एक सोल्यूशन मार्केट में एक घूम रहा है कि <clears throat> on grid system जो लोड शेडिंग के वक्त ऑफ हो जाते हैं, उसका एक सोल्यूशन निकाला गया है पाकिस्तानी इंस्टॉलर्स की तरफ से कि ऑन ग्रिड सिस्टम के साथ एक ऑफ ग्रिड सिस्टम लगा देते हैं। उस ऑफ ग्रिड सिस्टम में solar panels मौजूद नहीं होते। जब लोड शेडिंग होती है तो ऑन ग्रिड सिस्टम का जो solar panels होते हैं वो कॉन्टैक्टर के थ्रू उसको स्विच कर देते हैं और कनेक्ट करवा देते हैं ऑफ ग्रिड सिस्टम के साथ। तो क्या कहते हैं सोल्यूशन के बारे में आप, जिसमें ये इन्होंने बाईपास किया है ऑन ग्रिड सिस्टम का जो शटडाउन होता है लोड शेडिंग के, उस प्रॉब्लम को बाईपास किया।
छोड़। देखें, इन्होंने एक सोल्यूशन तो निकाला है, ये no doubt about it, but problem ये है कि जितनी ज़्यादा आप कंपोनेंट्स लगा रहे हैं और वो भी हल्की क्वालिटी के कंपोनेंट्स लगा रहे हैं, उतना ज़्यादा रिस्क फैक्टर बढ़ रहा है। अब एक चीज़ मैंने इंस्टॉल करी है और मैं उसको कह रहा हूँ कि it should work for 25 years। आखिर में आके 6 महीने बाद कॉन्टैक्टर्स काम करना छोड़ गए, स्विच काम करना छोड़ गया, मेरा वो जो एक्स्ट्रा मैंने एक डीबी बॉक्स लगा लिया था उसने काम करना छोड़ गया, वहाँ पे कार्बन आ गया, उस पे टाइमर फेल हो गया।
उसमें टाइमर लगा है, टाइमर फेल हो जाता है।
जितनी ज़्यादा ये मैंने छोटे छोटे कंपोनेंट्स एक्स्ट्रा लगा लिए तो उसकी फेलियर के चांसेस बढ़ गए। ऑन the other hand जो मेरा ऑन ग्रिड सिस्टम था उसमें मेरे पास दो ब्रेकर लगते हैं, एक इन्वर्टर लगा हुआ है, मेरे फेलियर के चांसेस भी कम है और मुझे दोबारा ढूंढने के चांसेस भी आसान हो जाते हैं कि किस चीज़ में इशू आया होगा।
सही है,
और ऑन the other hand अगर मैं साथ में एक 3 किलो वाट का या 5 किलो वाट का हाइब्रिड सेपरेट सिस्टम लगा देता हूँ तो मेरे पास और रिडंडेंसी आ जाती है कि मेरे पास दो सेपरेट सिस्टम लगे हुए हैं, खुदा ना खास्ता कोई इशू भी आता है तो एक काम कर रहा है और दूसरा काम नहीं कर रहा, तो at least one is working। अब आपने दोनों सिस्टम को ज्वाइन कर दिया है, बीच में कॉन्टेक्टर लगा दिए हैं। आज तो अच्छा लग रहा है कि आपने पैसे बचा लिए और मेरे पैसे सारे बच गए solar panels के और मेरा काम हो गया है, पर जब कल को इशू आता है तो फिर बहुत ही इरिटेटिंग हो जाता है और बहुत प्रॉब्लम आती है और फिर दोनों ही सिस्टम रुकेंगे एक साथ जब रुकेंगे तो I would not recommend कि इस तरफ जाया जाए। अभी तो ये चीज़ें नई हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स नए हैं तो ये काम कर रहे हैं, जब पुराने होंगे थोड़े से तो फिर यही सबसे पहले इशू करेंगे, क्योंकि इन्वर्टर्स और वो तो अच्छी क्वालिटी के हैं, वो इम्पोर्टेड है, पर जो चीज़ लोकली इन्होंने बनाई है और उसके लिए लोकली चीज़ें यूज़ करी हैं उनमें that's a bit risky। I would not recommend to go for it।
सही सही। अच्छा, इसका एक और ऑप्शन भी तो है ना इनके पास के बजाय इसके कि ऑन ग्रिड सिस्टम के साथ एक ऑफ ग्रिड सिस्टम लगा के दें और उसमें एक ही पैनल्स की सोर्स हो, ये एक हाइब्रिड सिस्टम की तरफ भी तो जा सकते हैं ना, कंज्यूमर को गाइड कर सकते हैं कि अगर आपको यही प्रॉब्लम है, अगर आपके यहाँ लोड शेडिंग मौजूद है तो उसमें ऑन ग्रिड सिस्टम तो फेल हो जाएगा, तो फिर आप बजाय इसे कि एक ऑन ग्रिड प्लस एक ऑफ ग्रिड जिसमें solar panels की एक ही स्ट्रिंग मौजूद हो, आप उससे अच्छा एक हाइब्रिड सिस्टम की तरफ चले जाएँ।
बिल्कुल।
उसमें ना कोई स्विचिंग मैकेनिज्म होगा, ना कोई इस तरह की बेसिक सी एक जुगाड़ी सी ऑटोमेशन होगी, जिस ऑटोमेशन में कोई भी कॉन्टैक्टर ख़राब हो गया तो दोनों सिस्टम बैठ जाएंगे, क्योंकि दोनों सिस्टम को जो जो PV string आ रही है वो मैनेज उसी सिस्टम के थ्रू हो रही होगी। अगर उस सिस्टम में एक भी कंपोनेंट फेल हुआ ना, वो PV string पहले इन्वर्टर को कनेक्ट करेगी ना वो दूसरे को करेगी, तो किसी को आगे उसको ठीक करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप एक हाइब्रिड सिस्टम लगवा लें।
हाँ,
हाइब्रिड सिस्टम एसेंशियली ये जो जुगाड़ों के थ्रू बना रहे हैं off grid plus on grid, वो हाइब्रिड करता यही है।
यही काम करता है। हम्म।
<laughs> बस वो होता ही है कि वो कंपनी बना के भेजती है पैकेज के थ्रू कि एक इन्वर्टर है, इसमें ऑन ग्रिड कैपेसिटी भी है, इसमें ऑफ ग्रिड कैपेसिटी भी है।
हाँ हाँ।
जब दोनों को मिला देते हैं तो उसको कहते हैं हाइब्रिड कैपेसिटी है।
बिल्कुल।
तो ये पाकिस्तानी जो इंस्टॉलर्स हैं ये इसको मिला के ऑन साइट फैब्रिकेट करना चाह रहे हैं, तो उसकी रिलायबिलिटी आपको पता है।
हाँ हाँ हाँ।
पैकेज inverter आ रहे हैं, वो आपके दोनों के दोनों मकसद को कर देते हैं, फुलफिल कर देते हैं।
बिल्कुल
ड्यूरिंग लोड शेडिंग आपको फील ही नहीं होता।
बिल्कुल।
ऑटोमेटिक स्विचिंग मैकेनिज्म रिलेज उस इन्वर्टर के अंदर मौजूद है। अब आप खुद बताएं ना, एक इन्वर्टर के अंदर एक कैपेसिटी है, एक फीचर है, और एक आपके लोकल इंजीनियर ने बाहर दीवार पे लगा दिया आपके DB box के अंदर, तो अब आपकी मर्जी है।
हम्म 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 हम्म।
फिर ये कस्टमर को गाइड करने वाली बात है।
अच्छा, और ऑन the other hand अगर आप कॉस्ट वाइज भी देखेंगे ना तो वो भी तकरीबन आपको बराबर ही पड़ जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि ये आपको कोई सस्ता पड़ जाए।
हाइब्रिड फिर कोई भी सस्ता नहीं पड़ रहा,
आप हाइब्रिड का इन्वर्टर लगाएंगे तो वो आपको सस्ता भी पड़ेगा, रिलायबल भी पड़ेगा और आपको फ़ायदा भी वही देगा और स्टैंडर्ड प्रोडक्ट होगा।
और स्टैंडर्ड प्रोडक्ट होगी ना, एक स्टैंडर्ड की प्रोडक्ट है।
बिल्कुल बिल्कुल।
चलें, ये हमने सोचा गाइड करें ज़रा, एक वीडियो बनाएं इस पर, क्योंकि लोगों को गाइड नहीं किया जा रहा है, गलत बातें बताई जा रही हैं, ऑन ग्रिड के मसाइल नहीं बताए जा रहे, ऑफ ग्रिड के मसाइल नहीं बताए जा रहे।
हाँ जी।
और जो इंस्टॉलर्स हैं या जो सोलर कंपनीज हैं जो इस फील्ड में आई हुई हैं, आप बड़े से बड़े इंपोर्टर से बैठ के बात कर लें सोलर कंपनी के, उनको इन बातों का नहीं पता कि ऑन ग्रिड सिस्टम के मसाइल क्या हैं दुनिया भर में। ओवर टाइम ऑन ग्रिड का जो फीड एंड टैरिफ है वो नीचे आता है। आप फाइनेंसिंग करवा के लोगों को देते जाएँ, लोग अपनी ROI निकाल रहे होते हैं फीड एंड टैरिफ के ऊपर। कल को फीड एंड टैरिफ कम हो जाएगा, उनका पूरा का पूरा सिस्टम की जो ROI है वो बैठ जाएगी। स्पेन में यही हुआ है ना। अब एक्सपोजर नहीं है जिनको, वो कस्टमर को ये बातें गाइड ही नहीं कर पा रहे। सिर्फ सामान बेचने के चक्करों में, सिर्फ सिस्टम लगाने के इंस्टॉलेशन, हमारी 100 इंस्टॉलेशन हो जाए इस महीने में, सिर्फ इंस्टॉलेशन के चक्कर में लगे हुए हैं।
हम्म।
आखिर में नुकसान यही होएगा कि बहुत से लोगों का बजट आउट हो जाएगा और उनका जो सिस्टम है वो फिर रिकॉल पे चला जाएगा या रिपोजेस हो जाएगा फाइनेंसिंग कंपनी के थ्रू, या फिर जो उनकी उम्मीदें होंगी कि हमें 4 साल में पैसे 3 साल में वापस मिल रहे हैं, तो उनको 10-10 साल में पैसे जब वापस मिल रहे होंगे, अगर उनकी अपनी इन्वेस्टमेंट है, तो वो बोलेंगे कि solar system ही एक फ्रॉड है, यही बोलेंगे आखिर में, जबकि ऐसा नहीं है, उनको गाइड ही सही नहीं किया गया।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। जबकि ऐसा नहीं है। हम्म हम्म।
तो ये हमने सोचा इस पर वीडियो बनाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हो।
चले जी, thank you.
Thank you.